नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय और चुन्ना आपके लिए लेकर आया हूं झारखंड सामान्य ज्ञान से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। ये मॉडल प्रैक्टिस सेट है और परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। तो चलिए पूरा वीडियो देख के जाइएगा। ये आपका Jharkhand police, Jharkhand teacher, JSSC, JPSC सभी तरह की परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है, सीजीएल जैसे परीक्षाओं के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो पहला सवाल है कि झारखंड सामान्य ज्ञान में कि झारखंड लोक सेवा आयोग क्या है? झारखंड लोक सेवा आयोग क्या है? तो देखिए, झारखंड लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक निकाय है, ठीक है, और इसका गठन अनुच्छेद 315 के तहत 2002 में किया गया था, यानी ऑप्शन एक इसका राइट आंसर होगा। दूसरा सवाल है कि निम्नलिखित स्थानों एवं उनसे संबंधित तिथियों का मिलान कीजिए। तो देखिए इसमें जो है हमको मैचिंग करना है। तो देखिए राज, राज राजधानी दिया है, तो हम लोग का राजधानी कहाँ है? रांची। उपराजधानी दुमका है, औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर है, उच्च न्यायालय रांची है। तो यह इसका आंसर होगा। चलिए, झारखंड के किस जिले में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित है? झारखंड के किस जिले में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित है? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका हजारीबाग। चार हज़ार पाँच सौ अठहत्तर किलोमीटर क्षेत्रफल है इसका, और ये जो गठन हुआ था ये हुआ था अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में, ठीक है। चलिए, किस राज्य को रत्न गर्भा राज्य कहा जाता है? तो देखिए सबको जानता है कि झारखंड को रत्न गर्भा राज्य कहा जाता है, क्योंकि खनिज उत्पादन की दृष्टि से संपूर्ण भारत में सर्वोच्च स्थान पर झारखंड है, ठीक है। और मूल्य की दृष्टि से भारत के कुल खनिज उत्पादन का 26 प्रतिशत, ठीक है, 26 प्रतिशत हिस्सा जो है यहीं से उत्पादित होता है। एवं उत्पादन की दृष्टि से देश के कुल खनिज खनिज उत्पादन का लगभग 40 प्रतिशत हिस्सा वर्तमान में अकेले झारखंड से निकाला जाता है। चलिए, मूल्य की दृष्टि से 26 परसेंट और उत्पादन की दृष्टि से 40 परसेंट। तोपचांची अभ्यारण्य के मध्य स्थित एक खूबसूरत झील का नाम क्या है? तो देखिए तोपचांची अभ्यारण्य के मध्य स्थित एक खूबसूरत झील का नाम जो है वो है आपका हरी पहाड़ी, ठीक है, हरी पहाड़ी, जो 1970 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो क्षेत्रफल है वो है आठ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ सतासी में कितने संगठनों को मिलाकर झारखंड समन्वय समिति का गठन किया गया था? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तिरपन, ठीक है। झारखंड आंदोलन में लगे विभिन्न दलों में समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ सतासी में झारखंड समन्वय समिति यानी जे जे सी सी का गठन हुआ तथा जून उन्नीस सौ सतासी में झारखंड समन्वय समिति का रामगढ़ में सम्मेलन हुआ और इस सम्मेलन में झारखंड क्षेत्र में कार्यरत तिरपन संगठन, जिसमें बुद्धिजीवी, श्रमिक, स्त्रियां, शिक्षक, छात्र, हर तरह के लोग शामिल हैं।
चलिए, झारखंड राज्य का कौन सा नेता दिसम गुरु के नाम से जाना जाता है? झारखंड राज्य का कौन सा नेता दिसम गुरु के नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा शिबू सोरेन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिद्धू कानू का संबंध किस विद्रोह से था? सिद्धू कानू का संबंध किस विद्रोह से था? मुंडा विद्रोह, संथाल विद्रोह, चोरो विद्रोह या खिरवाड़ विद्रोह? देखिए सिद्धू कानू का जो सन था संबंध वो संथाल विद्रोह से था, ठीक है। मैं संथाल विद्रोह पर बहुत जल्द ही एक वीडियो ले, लेकर आने वाला हूँ, शायद आज रात को दस बजे मिलेगा आपको, हंड्रेड परसेंट दस बजे ही रात को देंगे आपको ये वीडियो। झारखंड में मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय जनजातीय त्यौहार कौन सा है? तो देखिए झारखंड में मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय जनजातीय त्यौहार जो है वो है आपका सरहुल, ठीक है। सरहुल जो है जनजातियों का सबसे बड़ा पर्व है और यह सरहुल प्रकृति से संबंधित त्यौहार है और यह चैत्र में शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है और इस पर्व में साल वृक्ष की अहम भूमिका होती है, उसकी पूजा की जाती है। चैनपुर महल का निर्माण किस वंश के द्वारा कराया गया था? देखिए चैनपुर महल का निर्माण किस वंश के द्वारा कराया गया था? तो चेर वंश के द्वारा, ठीक है। चैनपुर महल पलामू के मुख्यालय मेदिनी नगर में कोयल कोयल नदी के तट पर स्थित है और इस महल का निर्माण चेर वंश के दीवान पूरनमल के वंशजों द्वारा कराया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। चेर वंश से शासक मेदिनी राय किस मुगल बादशाह के समकालीन था? तो मेदिनी राय जो है औरंगजेब के समकालीन था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? तो ये सबको पता है कि झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य स्थित है, तो ये कोडरमा हो जाएगा, ठीक है, जहाँ चीता और बाघ है। चलिए, एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र किसे माना जाता है? तो एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र किसे माना जाता है? तो ये हो जाएगा बोकारो स्टील, ठीक है। बोकारो स्टील संयंत्र को एशिया का सबसे बड़ा प्लांट माना जाता है और बोकारो को इस्पात नगरी भी कहा जाता है। और इसकी स्थापना जो की गई थी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में की गई थी, परंतु दस वर्षों के बाद उत्पादन आरंभ हुआ था इसमें, यानी उन्नीस सौ चौहत्तर में उत्पादन आरंभ हुआ था। भारत में सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना कहाँ स्थित है? तो देखिए भारत में सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना जो स्थित है वो है आपका सिंदरी, यहाँ पर सिकंदरी लिखा है, धनबाद के सिंदरी में हो जाएगा, ठीक है, सिंदरी होगा यहाँ, सिंदरी जो धनबाद से तीस किलोमीटर की दूरी पर है, बंगाल की सीमा के पास स्थित है। चलिए, आदिवासी लोगों के बीच बिरसा मुंडा को किस नाम से पुकारा जाता था? तो देखिए ये सबको सबको पता है कि बिरसा मुंडा को जो पुकारा जाता था धरती आबा के रूप में पुकारा जाता था, यानी धरती के पिता। चलिए, 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का जनसंख्या घनत्व क्या है? तो 2011 की ताजे आंकड़े के अनुसार झारखंड का जनसंख्या घनत्व चार सौ चौदह प्रति व्यक्ति है, ठीक है, और 2001 के अनुसार तीन सौ अड़तीस है। झारखंड राज्य में किस जगह को सिटी ऑफ वाटरफॉल कहा जाता है? सिटी ऑफ वाटरफॉल, तो इसमें हो जाएगा रांची, ठीक है। रांची को सिटी ऑफ वाटरफॉल कहा जाता है क्योंकि यहाँ बहुत सारा वाटरफॉल है। चलिए, झूम किससे संबंधित है? झूम किससे संबंधित है? तो देखिए झूम जो है, ठीक है, झूम संबंधित है आपका पहाड़िया से, ठीक है। झारखंड में स्थानांतरित कृषि को झूम कृषि कहा जाता है, जो पहाड़िया जनजाति में प्रचलित है। झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है जिस पर जैनियों का प्रमुख तीर्थ स्थल है? तो ये हो जाएगा पारसनाथ, गिरिडीह। चलिए, खड़िया जाति के लोग कितने वर्ग में बंटे हुए हैं? खड़िया जाति के लोग, तो देखिए खड़िया जाति के लोग कितने वर्ग में बंटे हुए हैं, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन एक, तीन जाति में, ठीक है। प्रजाति दृष्टि से खड़िया जनजाति को प्रोटो-ऑस्ट्रोलाइट समूह में रखा जाता है और यह जाति के तीन लोग तीन वर्ग में बटे हुए हैं, जिनमें पहाड़ी, खड़िया, दूध खड़िया और ढेलकी खड़िया है, ठीक है। चलिए, चांड चांडिल डैम किस नदी पर अवस्थित है? तो यह स्वर्णरेखा नदी पर अवस्थित है और यह उन्नीस सौ बिरासी तिरासी से प्रारंभ की गई थी, जिसका प्रथम चरण पूर्ण हुआ। इसका उद्देश्य जो था बाढ़ नियंत्रण, भूमि संरक्षण, सिंचाई सुविधा, औद्योगिक जल एवं जल विद्युत का उत्पादन तथा इसी परियोजना के तहत चांडिल, गालूडी और ईचा बांध बनाए जाने। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन में हजारीबाग का जुलूस किसके नेतृत्व में निकला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीमती सरस्वती देवी, ठीक है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में अग्रणी नायिका निभाने वाली श्रीमती सरस्वती देवी का जन्म पाँच फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को हजारीबाग में हुआ था और श्रीमती सरस्वती देवी ने उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में पर्दा प्रथा उन्मूलन हेतु आंदोलन चलाया और हजारीबाग में भारत छोड़ो आंदोलन का श्री गणेश इन्हीं के नेतृत्व में ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड राज्य में प्रचलित पेय पदार्थ हंडिया को किन पदार्थों को मिलाकर बनाया जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, महुआ को। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड की जनजाति में जननी शिकार किसके द्वारा मनाया जाता है? तो जननी शिकार केवल जनजातीय महिलाओं के द्वारा मनाया जाता है, नहीं केवल पुरुष महिलाओं के द्वारा हो जाएगा। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ उनसत्तर के अंतर्गत भुइयारी रेती की परिभाषा में सम्मिलित किया गया है, ये वाला नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, उरांव को। चलिए, अंडी और अपर तिपी नाम से प्रचलित विवाह किन जनजातियों से संबंधित है? देखिए अंडी और अपर तिपी नाम से प्रचलित विवाह संबंधित है आपका हो जनजाति से। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड के किस जनजाति के गांव होहिरी के नाम से प्रचलित है? तो ये हो जाएगा आपका उरांव जनजाति। किस नदी घाटी पर मैथन एवं पंचेत हाइडल पावर स्टेशन है? तो ये हो जाएगा आपका बड़ाकर नदी।
जमशेदपुर किस नदी पर बसा हुआ है? तो स्वर्णरेखा नदी पर। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? तो झारखंड का शिमला कहा जाता है आपका नेतरहाट को। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेरशाह ने बंगाल पर अधिकार के क्रम में झारखंड के किस रास्ते का उपयोग किया जाता था? शेरशाह ने बंगाल पर अधिकार के क्रम में झारखंड के किस रास्ते का उपयोग किया था? तो ये हो जाएगा आपका तेलियागढ़ी। क्या हो जाएगा? तेलियागढ़ी, ठीक है, यानी राजमहल की पहाड़ियों के बीच। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनपचास के तहत खास गांव से तात्पर्य एक ऐसे गांव से है जहां, तो इसका हो जाएगा आपका कोई मूल रैयत ना हो, कोई मुखिया ना हो। झारखंड का एकमात्र जिला जहां से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है तो साहेबगंज। झारखंड में कुल मान्य अनुसूचित जनजातियां कितनी है? तो कुल मान्य अनुसूचित जनजातियां जो है ये है आपका बत्तीस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्व मध्यकालीन संस्कृति साहित्य में छोटा नागपुर को किस नाम से पुकारा जाता था? तो ये हो जाएगा आपका कलिंग देश। चलिए, मध्यकालीन शासक फिरोज शाह तुगलक ने झारखंड में किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया? तो ये हो जाएगा सतगावां। नागवंशी राजा ने सर्वप्रथम नवरत्न पंचमंजिला भवन का निर्माण कहाँ करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डोईसा, ठीक है, कहाँ पर? डोईसा में। चलिए आगे बढ़ते हैं। रामगढ़ में कांग्रेस का अधिवेशन कब आयोजित किया गया? तो रामगढ़ में कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया था आपका 1940 में, अठारह एवं उन्नीस मार्च को 1940 को कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन आयोजन किया गया था रामगढ़ में, ठीक है। संथाल परगना में काश्तकारी अधिनियम सॉरी काश्तकारी कानून कब लागू किया गया? तो देखिए काश्तकारी कानून लागू किया गया अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए टाना भगत आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी ये उन्नीस सौ अप्रैल उन्नीस सौ चौदह को हुई थी। इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, जाके आप चैनल पर जरूर देख लीजिएगा। झारखंड का वह जलप्रपात कौन सा है जहाँ पर 100 मीटर की ऊंचाई से ज, वो जल गिरता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन दो, हुंडरू जलप्रपात। हाँ, जलप्रपात जो हुंडरू झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो रांची में स्वर्ण रेखा नदी पर अवस्थित है, ठीक है। झारखंड के जनजातियों में प्रचलित शब्द दो शब्द का दो का संबंध किससे है? तो देखिए दो का संबंध जो है ये है आपका लोक नृत्य से।
गांधी जी जब पहली बार रांची आए थे तब किसके निमंत्रण पर आए थे? तो ये आए थे श्याम कृष्ण सहाय के निमंत्रण में 1917 में लंदन में से रांची लौट आए और 1917 में उन्होंने गांधी जी को रांची आने का संदेश भेजा और 4 जून 1917 को पहली बार वे रांची आए थे। बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था आपका 15 नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को। झारखंड में तांबा उत्पादन का मुख्य जिला कौन सा है? तो झारखंड में तांबा उत्पादन का मुख्य जिला है आपका पूर्वी सिंहभूम, ठीक है। चलिए, सोन नदी झारखंड के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? तो सोन नदी प्रवेश करती है आपका गढ़वा जिले में। उन्नीस सौ बावन के चुनाव में झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या था? तो उन्नीस सौ बावन के चुनाव में झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह जो था ये था आपका मुर्गा। किस धारा के तहत किसी पहाड़ी गांव की खाली या बंजर भूमि का गैर पहाड़ियों के साथ बंदोबस्त नहीं किया जा सकता है? तो ये धारा हो जाएगा आपका इकचालीस। संथाल परगना अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत किस धारा के द्वारा डाक के माध्यम से लगान दिया जा सकता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन एक, धारा पैंतालीस। एक सवाल आपको देकर जा रहा हूँ कि संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत गांव के मुखिया का पद क्या होता है? हस्तांतरणीय, अहस्तांतरणीय, वंशानुगत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आप कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।